हेलो वाइस, वेलकाम बेक टो यूटूब चैनल, तो दोस्तों आज के इस वीडियो को बात करेगा किस तरह गेम लूप 7.1 को बेटा वर्जिन में डाउलेड कर सकते हो, गेम लूप एक बहुत ही अच्छा एमूलेटर है, जिसकी मज़ से अब किसी भी एनरेट गेम को अपनी केम्पीटर भी लापटाप पर इस्ट्राल कर से रहते हो, बिना किसी एरोर के, साथी साथ इसमें ये भी बताए जाएगा कि आप कौन सा वीपेन का यूज करें गेम लूप के साथ, ताकि आपको इस्पीड भी आच्छा कसा मिले, और कोई एरोर भी देखने को ना मिले, अ आपको साथ बर में टाइप करेंगे, गेम लूप 7.1 डाउनलोड, फिर जो सबसे पहले नंबर पर वेबसाइट आ रहे है, आपको इस पर क्लिक करना है, इसका लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्सिप्सिंट पर आ सकते हो, फिर आपके सामने गेम लूप का OPCL यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, इसके अलाभा user guide, lag related problem का solution भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, गेम लूप का पहला वाला version है, उससी यह काफी advanced है, इसमें आप बिना लेगिंग के किसी भी high graphics game को खेल सकते हो, अपने computer लेपी laptop पर, आप इन सब को इसके बाद हम scroll करते हुए नीचे आएंगे, फिर English global 7.1 beta इस पर click कर देंगे, फिर आपको एक दूसरे tab पर redirect कर दिया जाएगा, और यहाँ पर आप language select कर सकते हो, हम by default English ही रहने देते हैं, फिर scroll करते हुए नीचे आएंगे, और यहाँ पर install now इस पर हम click कर देंगे, और इस इस install button पर click कर देंगे, उसके कुछ टेम बाद हमें यह error देदेगा, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो, HTTP download error, error code 4, यह error basically इसलिए आ रहा है, क्योंकि game loop इंडिया में banned है, आप इसको बिना VPN के download लहीं कर सकते हुए, पर चलिए, सबसे पहले हम VPN डाउलोड करते हैं, उसके अच्छा VPN में को टाच VPN लगा, आप टाच VPN को Microsoft Store से डाउलोड ना करें, उसको Google से ही डाउलोड करें, otherwise यह वार्क नहीं करेगा, तो आप Google में जाए और search bar में टाइप किजे टाच VPN, और इसके बाद टाच VPN को official website को open किजे, फिर आप gate टाच VPN पर click करें, फिर आपको काफी से इसे डाउलोड कर लेगा, फिर आप अपने system की हिससाब से डाउलोड कर लिजे, हम Windows के लिए इसे डाउलोड कर रहें, था हम Windows MSI इस पर click करेंगे और इसे डाउलोड कर लेंगे, then हम इसे install भी कर लेंगे, then हम इस पर double click करते इसे open कर लेंगे, और यह automatically किसी भी server के साथ connect हो जाएगा, आप इसे manually किसी भी server के साथ connect कर सेकते हो, manually किसी भी server के साथ connect करने के लिए अपको इस पर click करना है, और आप किसी भी server के याँसे select कर सेकते हो, यहाँ पर आप देख से तो encryption is enabled, शाथी साथ इसमे आपको speed भी देखने को मिलेगा, और time भी जेगन को मिल जाएगा, आप अगर C drive में से install करना चाहते हो, तो आप सीथे install बटन पर click कर दे, तो यह आपके C drive के default location में install हो जाएगा, अगर आप किसी दूसरी drive में से install करना चाहते हो, यहाँ पर आपको installation option देखे हो, आपको इस पर click करना है, और आपको इसे किसी भी दूसरी drive को select कर लेना है, हम जो कि app drive में इसे install करना चाहते है, तो हम app drive में जाएगे, और यहाँ से एक folder को select कर लेंगे, उसके बाद install बटन पर click कर देंगे, तो यहाँ पर आप देख सेकते हो, गेम लूप का installation सुरू हो चुका है, यह बहुत ही आसान तरीका है, जिसकी मदल से आप गेम लूप को अप अब हम इसे download होने देते हैं, डाउनलोड होने में यह ज्यादा MB नहीं देते हैं, अफ्रॉक 200 MB के अंदर यह आपके system में download हो जाएगा Download complete हो जाएने के बाद इसका installation process सुरू हो जाएगा, install होने में भी थोड़ा से टाइम लेता है, तो हम इसे बिना चेटकनी करते हैं, install होने में देते हैं, और वीडियो को fast forward कर दे तो यहाँ पर आप देख सेकते हो, game look successful लिए अपने system पर install हो चुका है, अब हम इसे start बटम पर click करके open कर लेंगे, तो यहाँ पर game look अपने system पर open भी हो चुका है, और यहाँ आपको काफी सारा popular game जाएगी PUBG, Free Fire देखने को मिल जाएगा, आप इन सब को easily अपने computer यहाँ पर आपको हमारे चैनल को subscribe और साथे साथ बेल आइकन को test करना पड़ेगा, तभी आप हमारे उन वीडियो को भी देख पाऊगे, जो वीडियो हम future में upload करने वाले है अपने चैनल पर, so वीडियो के यहाँ पर end करते हैं, वीडियो अगर पटन है तो वीडियो को like, share, subscribe, जो कु I think that I'm invisible